कुछ
फ्रीलांसिंग वगैरह यूट्यूब शुरू करो कुछ करो।
करना तो चाहिए बिल्कुल। देखो डाइट का सिंपल सा ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है। तुम कबाड़ कम खाओ बस <laughs> बस बात यही है। जैसे आजकल कल्चर चेंज हो गया ना, जैसे तुम रांची में हो ना अभी, तो जब मैं रांची में था वहाँ सीसीडी नहीं था, ठीक है।
हम्म हम्म,
<laughs> अभी तो छोड़ो सीसीडी छोड़ो, बर्गर किंग, केएफसी सब खुल गया है, है ना।
हाँ। हाँ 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 आ गया है।
तो वो कल्चर को इन्फ्लुएंस कर दे रहा है। पहले तो बस वही चाउमीन बनता था रोड के किनारे, वो भी वही है, गार्बेज में ही आता है, लेकिन लोग वही खाते थे। तो ये जो तेल मसाला है जितना खाओगे उतना तुम्हारा health ख़राब होगा, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। अभी तो जैसा तुमने बताया तुम उन्नीस साल के हो, तीस साल तक तुम्हें कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। उस टाइम तक तुम जितना खाना चाहो खा सकते हो, लेकिन उसके बाद जितना भी तुमने खाया है उसका इफेक्ट पड़ना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। देखो ज, जैसे मैंने अपने बहुत दोस्तों को देखा, अभी तो मैं अट्ठाईस साल का हूँ ना, लेकिन लोगों को ये सब तेईस साल चौबीस साल के एज तक कुछ समझ में नहीं आता था।
हाँ हाँ।
जो मन है वो खाते थे, कोई भी टेंशन नहीं है, बिल्कुल workout नहीं करते थे, रात को चार बजे सो रहे हैं और दस बजे उठ रहे हैं, कुछ भी ऐसा शेड्यूल कुछ भी चल रहा है। बहुत लोगों को मैंने देखा कि पहला तो ओबेसिटी आता है, मोटे होने लगते हैं, क्योंकि तुम भाई फैट जमा किए जा रहे हो, ठीक है, कभी उसे यूज़ कर नहीं रहे हो, तुम बस उठ रहे हो, टेबल में बैठ रहे हो और फिर अपना काम कर रहे हो और खाए जा रहे हो, है ना।
हम्म,
एक टाइम था जब इंसान को खाने का कमी था, भुखमरी से लोग मरते थे, है ना। अभी क्या हो गया, फार्मिंग रेवोल्यूशन हुआ, उसका इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ, अभी इंसान को खाने का कमी है नहीं। तुमने बहुत कम ही लोगों को देखा होगा कि भूखे मर रहे हैं, ठीक है। तो अब ओबेसिटी का प्रॉब्लम हो गया, ठीक है, जो भूखे मरने से ऑब्वियसली बेटर है, लेकिन वो भी प्रॉब्लम है, ठीक। तो मैं बहुत दोस्तों को ये प्रॉब्लम हुआ, बहुत दोस्तों को ये प्रॉब्लम हुआ कि अभी तीस साल के भी नहीं हुए हैं, बाल वाइट होना स्टार्ट हो गया, ठीक है, जो कि ऑब्वियसली तुम नहीं चाहते हो।
हाँ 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 अभी देख रहे हैं।
ये इसका क्या मतलब है, बाल वाइट क्यों होता है? तुम्हारे बाल का health डाउन है भाई, सीधा सा बात है। तुम्हारे बॉडी में अगर health का प्रॉब्लम है तो उसके वजह से तुम्हें ग्रेइंग ऑफ हेयर होगा। देखो जैसे तुम देखोगे जो हेल्दी इंसान है उसके बाल तुम्हें चमकते हुए मिलेंगे, वो health दिख रहा है इंसान का, ठीक है।
हम्म,
और तीसरा बाल झड़ना भी स्टार्ट हो गया, तीस साल के भी नहीं हुए। मेरे तो कितने दोस्तों ने जाके हेयर इम्प्लांट भी करा लिया है ना, जो कि कोई काम का है नहीं, ठीक, वो तुम <laughs> अलग ही उसके प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है।
हाँ।
तो ये सारे प्रॉब्लम तुम्हें क्यों हो रहे हैं?
हाँ हाँ।
देखो एक तो हो सकता है सभी बोल सकते हैं कि जेनेटिक्स है, ठीक है,
हम्म, हाँ हाँ।
लेकिन दूसरा प्रॉब्लम ये भी है तो तुम जेनेटिक्स बोल के ये क्यों भूल जा रहे हो कि तुम गार्बेज खा रहे हो पिछले दस साल से और बिल्कुल workout नहीं कर रहे हो, वो भी जेनेटिक्स है क्या? वो तो नहीं है, तुमने अपना health पे ध्यान नहीं रखा।
हाँ।
ऐसे भी इंडियन डाइट बहुत ही बेकार है, जैसे सुबह उठ के घर पे क्या पूड़ी सब्जी मिल जाता है हम लोगों को, हाँ रोटी तो फिर भी ठीक है, तला हुआ तेल में डूबा हुआ पूड़ी खाते हैं हम, ठीक है, वाइट राइस खाते हैं,
रोटी वोटी। हाँ बहुत लोग खाता है पूरी तो हम लोग हाँ बहुत लोग खाता है हम लोग।
हाँ यार खाते हैं बहुत लोग, तो तुम नॉर्थ में चले जाओ, पराठा मिलेगा मस्त तुम्हें तेल में डुबा के, ठीक है। तो ये सारे चीज़ तो है ऑलरेडी प्रॉब्लम है, लेकिन ये उतना बुरा नहीं है जितना तुम्हें सिंथेटिक चिप्स और लेज और ये जो बर्गर ये सब मिल रहा है, ये और भी नेक्स्ट लेवल प्रॉब्लम है।
चाउमीन तो हम यहाँ तो बहुत मिलता है तुम
हाँ तो अब अभी के बच्चे बस यही खा रहे हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली तुम्हारा health में प्रॉब्लम होगा। तो अच्छे diet का बहुत ही सिंपल सा तरीका है, जितना क्लीन खा सको खाओ। क्लीन क्या होता है? तेल कम रखो, मसाला कम रखो, सिंपल सा बात है, ठीक है।
हम्म
ये सारे जो बर्गर पिज़्ज़ा खाने का, ये भी एक एडिक्शन ही है। तुम खाते जाओगे और मन करेगा और मन करेगा और पता चला यही हमारा बन गया, ठीक। दूसरा बात कि तुम पैसे बहुत बचा लोगे भाई, एक पिज़्ज़ा तो तीन सौ रुपये या पाँच सौ रुपये का आता है, तुमने खा लिया तो तुमने ऐसे ही फूक दिया उतने पैसे, ठीक है।
हाँ हाँ।
तो पैसे तो तुम्हारे बच गए जो कि स्टूडेंट लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है, साथ में तुम्हारा health भी बच गया, ठीक है।
हम्म हाँ हाँ।
तो health बहुत ही ऐसा डिफ़िकल्ट टॉपिक नहीं है। मैंने diet पे तो बहुत सारे वीडियोस बनाए हुए हैं। लोग मतलब बच्चे तो ऐसे सस्ते में चने खा सकते हैं, स्प्राउट्स खा सकते हैं, ओट्स खा सकते हैं, बहुत सारे हेल्दी ऑप्शंस हैं, है ना।
हम्म
बना रखा है मैंने वीडियो, फिर से भी बना दूंगा, काफ़ी टाइम हो गया। लेकिन इसमें ज़्यादा कुछ सोचने का नहीं है।
हाँ हाँ।
<laughs> अच्छे खाने जो होते हैं जिससे तुम्हारा health अच्छा रहता है, उस वो तुम्हें टेस्टी कभी लगेगा नहीं, टेस्ट तुम्हारा स्वाद को वो सेटिस्फाई करने वाला है नहीं, लेकिन वो तुम्हारे लिए हेल्दी होता है।
हम्म
एक तो तुम्हारे लॉन्ग टर्म के लिए, दूसरा तुम्हें इमीडिएटली अच्छा फील होगा। तुम मान लो बर्गर खाते हो, उसके बाद क्या तुम्हें बहुत काम करने का मन करता है, तुम्हें सोने का मन करता है। क्यों?
हाँ हाँ तो
क्योंकि उसमें वैसे इंग्रेडिएंट्स हैं, ठीक है। तो पहला तो तुम्हारा health ख़राब हो रहा है, दूसरा तुम लेज़ी हो इमीडिएटली, ठीक है। तो ये डबल ट्रिपल प्रॉब्लम क्यों लेना भाई, थोड़ा हेल्दी खा लो, ठीक है, समझ गए।
हम्म
कभी कभी चलता है वो, चीट डेज चलता है, सब कुछ चलता है, लेकिन अगर तुमने उसका अपना रेगुलर बना दिया तो अलग ही प्रॉब्लम है, ठीक।
हाँ।